दोस्तों, क्या आपको मालूम है कि आप अपने laptop, डेस्कटॉप या किसी भी फ़ोन को किसी भी अन्य फ़ोन में, laptop में या डेस्कटॉप में एक्सेस कर सकते हैं, रिमोटली एक्सेस कर सकते हैं एक्चुअली, और उसको प्रॉपर यूज़ कर सकते हैं जैसे एक एक्चुअल डिवाइस को आप यूज़ करते हैं, चाहे वो laptop हो, आपका डेस्कटॉप हो, चाहे आपका मोबाइल फ़ोन हो, इवन किसी भी प्लेटफॉर्म पर वो हो, चाहे Android, Windows, iOS, Macintosh, Chrome OS, किसी भी OS पर वो हो, कोई भी डिवाइस हो, किसी भी डिवाइस को किसी भी डिवाइस में आप रिमोटली एक्सेस कर सकते हैं। दुनिया के किसी भी कोने से किसी भी कोने तक इसको एक्सेस कर सकते हैं वायरलेसली, वो भी बिना किसी तार के झंझट से आप मुक्त होकर ये कर सकते हैं, केवल और केवल इंटरनेट के माध्यम से। तो बिल्कुल अगर आप यह जानना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए ताकि आप बेहतर समझ पाएँ कि इस प्रक्रिया को कैसे किया जाता है। तो मेरा नाम है विवेक, स्वागत है आपका 360 Tech Tips YouTube channel पर। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इस प्रक्रिया को करने के लिए सबसे पहले हमें केवल और केवल एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करना होगा। दोनों ही डिवाइसेस में एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करना होगा, जिन भी दो डिवाइस में कर रहे हैं हम। जैसे कि मैं अभी एक Windows बेस्ड laptop में कर रहा हूँ, साथ में एक मैं आप iOS में कर रहा हूँ, iOS device में कर रहा हूँ। तो सबसे पहले मैं इसमें एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करूँगा अपने laptop में। मैं laptop से फ़ोन में एक्सेस करूँगा laptop को, और सेम फिर मैं फ़ोन को laptop में एक्सेस करूँगा। तो ये जो वेबसाइट है उसका नाम है anydesk। इसको आपको इंस्टॉल करना है, इस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करना है आपको। ये दिख रहा है आपको फ्री डाउनलोड। तो मैं आपको बताना चाहूँगा ये Windows के लिए आप देख पा रहे हैं अभी। अगर आप अनदर प्लेटफॉर्म पर हैं, लाइक Mac पर हैं, या आप मान लीजिए किसी Android पर हैं, जैसे फ़ोन है Android, iOS, Linux, FreeBSD, resberrypi, Chrome OS, कोई भी आपका OS है उसके लिए इसको डाउनलोड कर सकते हैं। हाल फिलहाल मैं Windows पर हूँ तो Windows के डाउनलोड करूँगा और डाउनलोड now पे क्लिक करना है। ये डाउनलोड हो गया है और सिंपली इसको इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद मैं आपको बताना चाहूँगा ये कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। ठीक है, ये आपकी आईडी है जिसके थ्रू ये आईडी अगर आप किसी अन्य डिवाइस को देंगे तो वो आपके laptop को, इस laptop को एक्सेस कर पाएगा। अब सेम हम जो anydesk है वो इसमें भी डाउनलोड कर लेते हैं। सिंपली मुझे ऐप स्टोर में जाना है या Android है तो गूगल प्ले स्टोर में जाना है और टाइप करना है anydesk, search करना है। सर्च करने के बाद ये मुझे दिख गया anydesk, gate किया मैंने।
और टच आईडी भी, और ये इंस्टॉलेशन इसकी शुरू हो जाएगी। इसको इंस्टॉल कर लेते हैं और फिर मैं आपके पास दोबारा से आता हूँ। 8.2 MB का साइज़ है इसका, केवल बहुत ही छोटा ये जो है सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन है। ये इंस्टॉल हो रहा है अभी, फाइनली ये इंस्टॉल हो चुका है। ओपन कर लेते हैं इसको, परमिशन ग्रांट करते हैं। ये मेरा एड्रेस आ चुका है। Let suppose इस लैपटॉप में मुझे इस फ़ोन को देखना है तो मैं ये एड्रेस डालूंगा यहाँ पर। ओके, बट राइट now मुझे इस लैपटॉप को फ़ोन में देखना है, तो मुझे ये जो आईडी है, लैपटॉप की जो आईडी है anydesk की, वो मुझे इसमें डालनी होगी। तो रिमोट एड्रेस में जस्ट मुझे डालना है एंड कनेक्ट। परमिशन ये पूछेगा, ठीक है, इसको मैं एक्सेप्ट कर देता हूँ। देखिए इसको मैं क्लोज़ कर देता हूँ। ये मेरी लैपटॉप की स्क्रीन आ चुकी है। इसको मैं हॉरिजॉन्टली भी देख सकता हूँ। देखिए पूरा लैपटॉप का स्क्रीन मेरा दिख रहा है इसमें। तो देखिए अभी ये हम इसमें चलाते हैं गूगल क्रोम। सिंपली आप देखिए गूगल क्रोम, मान लीजिए मुझे इसमें खोलना है, कीबोर्ड आ गया, google.com खुल गया, google.com खुल गया। इसी तरीके से जो भी आप चाहें वो कर सकते हैं। मैं आपको this PC खोल के दिखा देता हूँ। हमारा कंप्यूटर this PC खुल गया। आप किसी भी ड्राइव में जाइए, देख पा रहे हैं सारे डेटा को जैसे चाहें वैसे आप यूज़ कर सकते हैं। तो आप देखा जाए तो पूरा लैपटॉप कंट्रोल कर सकते हैं एक फ़ोन से। किसी भी सॉफ्टवेयर का आप यूज़ कर सकते हैं, कुछ भी आप कर सकते हैं। देखिए अभी तक हमने जो कनेक्ट किया था वो किया था आईफोन में लैपटॉप को। अभी हम लैपटॉप में एंड्रॉयड को करेंगे। ये मेरा एक एंड्रॉयड डिवाइस है, इसमें भी मैंने anydesk डाल दिया है।
ओके, आप देख पा रहे होंगे। और अब इस फ़ोन को मैं अपने laptop में कनेक्ट करके दिखाऊंगा आपको कैसे करते हैं। सिंपली anydesk open किया मैंने, इसका जो आईडी है वो मैंने यहाँ एंटर किया, एंटर, स्टार्ट now, accept. देखिए ये कनेक्ट हो चुका है। अब मैं अपने laptop में ऑपरेट करूँगा और फ़ोन में ऑटोमेटिकली ये चलेगा। ठीक है, कैमरा खोला मैंने, कैमरा बंद किया, कैलकुलेटर खोलता हूँ मैं, कैलकुलेशन कर सकते हैं आप, किसी भी सॉफ्टवेयर का आप यूज़ कर सकते हैं, किसी भी एप्लीकेशन को आप यूज़ कर सकते हैं इस तरीके से। देखिए सारे एप्लीकेशन आप यूज़ कर सकते हैं ईजिली। ओके, तो ये एक आसान तरीका है रिमोटली एक्सेस करने का और अपने फ़ोन को या किसी भी डिवाइस को यूज़ करने का थ्रू इंटरनेट कनेक्शन। आप किसी भी दो डिवाइसेस में इनका उपयोग कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि laptop से laptop में ही होगा, किसी भी डिवाइस को किसी भी डिवाइस में कर सकते हैं। इवन मैं आपको एक चीज़ और इसमें बताना चाहूँगा, अगर आप इसका ऑटो रोटेशन चालू कर देते हैं, लाइक मैंने इसका चालू कर दिया है, तो आप जो वीडियोज़ वगैरह हैं इसको आप ऐसे करके रखिए ऑलवेज़, तो आपको ये फुल स्क्रीन पर दिखेगा और यहाँ से आप इसको फुल स्क्रीन मोड में जा सकते हैं। ओके, और सारा कुछ जो है बड़ी स्क्रीन पर एंजॉय कर सकते हैं, एक फ़ोन को हॉरिजॉन्टली प्रयोग कर सकते हैं।
आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा व्हाट्सएप ग्रुप्स में, फेसबुक पर, जहाँ पर भी आप कर सकते हैं। कमेंट करके अपनी राय ज़रूर दीजिए, कोई भी सवाल या सुझाव हो तो आप वहाँ पर दे सकते हैं। और अन्य किसी भी जानकारी के लिए, किसी भी तरीके की क्वेरीज़ के लिए मुझे आप instagram पर फॉलो करके DM कर सकते हैं। तो मिलता हूँ आपको अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर गाइस।